नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
गुरुवार 17 अगस्त 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास मुहर्रम 29, अयन दक्षिणायन, ऋतु वर्षा, मास द्वितीय श्रावण शुद्ध, पक्ष शुक्ल।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि प्रतिपदा नंदा संज्ञक तिथि साय पांच छत्तीस तक, तदंतर द्वितीया भद्रा संज्ञक तिथि है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा में चंद्रमा क्षीण हो रहता है। शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं रहते, पर शुक्ल प्रतिपदा को देवी कार्य और नवरात्रा की दृष्टि से शुभ माना गया है। वैसे भी अभी शुक्र अस्त है, इसलिए मांगलिक कार्य वर्जित हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र मघा उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि सात अट्ठावन तक, तदंतर पूर्वा फाल्गुनी उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। मघा नक्षत्र में पैतृक कार्य, वृक्ष, बीज आदि रोपण, तालाब, कुआं, विवाह और अन्य साहसिक कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं। मांगलिक कार्यों के लिए अभी समय शुद्ध नहीं है।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग परिघ नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि सात उनतीस तक, तदंतर शिव नामक नैसर्गिक शुभ योग है। परिघ योग की पूर्वार्ध घटियां शुभ कार्यों में त्याज्य हैं। करण बौ नामकरण साय पांच छत्तीस तक, तदंतर बालवादिकरण क्रमशः है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव भाद्रपद संक्रांति सूर्यदेव मघा नक्षत्र में सिंह राशि में प्रवेश दोपहर बाद एक बत्तीस पर संक्रांति पुण्यकाल प्रातः सात बजकर आठ मिनट से मनसा पूजा समाप्त बंगाल में तथा गंडमूल साय सात अट्ठावन तक।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा सिंह राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल गुरुवार को दक्षिण दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक और शुभप्रद है।
राहुकाल दोपहर बाद डेढ़ बजे से दोपहर बाद तीन बजे तक। राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज मघा नक्षत्र में हल प्रवाहन का मुहूर्त है। अन्य किसी शुभ कार्यादि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः सात चालीस तक शुभ, पूर्वाह्न दस चौवन से अपराह्न तीन पैंतालीस तक क्रमशः चर, लाभ व अमृत तथा साय पांच बाईस से सूर्यास्त तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं। एवं दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक अभिजित नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम मी, मू, मे, मो, टा आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि सिंह है। सिंह राशि के स्वामी भगवान सूर्यदेव हैं। इनका जन्म रजत पात से है, जो शुभ माना गया है। सामान्यतः ये जातक धनवान, खुशहाल, माता-पिता की सेवा करने वाले, चतुर, व्यवहार कुशल, व्यापार से अच्छा लाभ कमाने वाले और सुख समृद्धि के भोक्ता होते हैं। इनका भाग्योदय 25 वर्ष की आयु के बाद ही होता है। सिंह राशि वाले जातकों को अपने कार्यक्षेत्र से प्रचुर लाभ मिलेगा। कार्य का विस्तार रहेगा। माननीय लोगों से संपर्क स्थापित होंगे।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।